अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बाजुमे बनी घंटी को भी ज़रूर दमाएं हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो अवर चैनल लिबा के घरेलू नुस्खे दोस्तों अगर अक्सर आप कमजोरी महसूस करते हैं और अपने अंदर ताकत पैदा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको महंगी महंगी दवाएं और सप्लिमेंट्स खाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि ज़्यादा तर लोग अपने शरीर में ताकत पैदा करने के लिए डॉक्टरों से दवाएं पूछते हैं वही कुछ लोग तरह तरह के कैपसुल और सप्लिमेंट्स वगेरा का भी इस्तेमाल करते हैं जो कि शरीर के लिए ठीक नहीं होता क्योंकि शरीर में ताकत पैदा करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप नेचरल चीजों का ही इस्तेमाल करें ऐसा करने से आपके शरीर में ताकत भी पैदा होगी और आपको इससे कोई नुकसान भी नहीं होगा जो कि दुआएं और दूसरी चीजों के इस्तेमाल से होता है इसलिए दोस्तों शरीर में ताकत पैदा करने के लिए आज मैं आपके साथ एक ऐसा जबरदस्त और मज़ेदार नुस्खा शेयर करने वाला हूँ जिसका रोजाना सेवन करने से आप खुद अपने शरीर में ताकत महसूस करने लगेंगे तो दोस्तों इस नुस्खे को बनाना बहुत ही आसान है और याद रहे इसे आपको रोजाना सुभा नाश्टे में खाना है तो इसे बनाने के लिए आपको सिर्फ तीन चीज़े लेनी है दूद, रोटी और केला सबसे पहले आप एक से डेड़ गिलास हलका गर्म दूद ले लीजिए अब इसमें एक से दो रोटी को बारीक बारीक टुकडे करके डाल दीजिए और रोटी को इस दूद में उंगलियों की मदश से अच्छी तरह से मसल दीजिए अब आखिर में एक से दो केला लेकर इसे भी दूद में अच्छी तरह से मसल दीजिए जब सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो इसमें आप अपने सौाद के हिसाब से मिठास पैदा करने के लिए थोड़ी सी शक्कर भी डाल दें दोस्तों ये अब आपकी ताकतवर डिश रेडी हो गई अब इस अनुखी डिश को रोज आना सुभा नाश्टे में खाना शुरू कर दें दोस्तों आप सिर्फ एक महिना ये खाकर देखें आपको फर्क साफ नजर आने लगेगा ये नुसका ना सिर्फ आपके जिसमें ताकत पैदा करेगा बलकि अगर आप बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं तो ये आपके शरीर को ठोस और मजबूत भी बना देगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट करके मुझे जरूर बताएं बाकि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि हर कोई इन घरेलों उसकों से फायदा उठा सके और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और अगले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बाजू में बने घंटी को भी जरूर दबाएं थैंक्यू फॉर वाचिंग